नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको लिप माक्स बनाना बताएंगे दोस्तों लिप स्टाइन महंगा आता है लेकिन आप इसको असानी से घर पर भी बना सकते हैं लिप स्टेन का यूज होटो पर एक बिल्कुल नैचरल कलर देने के लिए किया जाता है इसके इस्तेमाल से होट नैचरल पिंक दिखते हैं और साथी डेट स्किन सेल्स भी होटो से हट जाती हैं जिससे वो मुलायम बच जाते हैं दोस्तों जो लोग अपने होटो की देख बाल नहीं कर पाते हैं और लपिस्टिक आदी लगाना पसंद नहीं करते हैं उनके लिए पील ओफ मार्क्स लिप्स को ब्यूटिफल दिखाने का एक बहतरीन विकल्प है आज हम आपको दो तरीकों से लिप पील ओफ मार्क्स बनाना बताएंगे पहला तरीका जो हम आपको बताने जा रही हैं उसके लिए आपको इन चीजों की जरूरत है जिलेटिन पाउडर, ग्लेसरीन, रेड और पिंक फूट कलर आप एक चमच जलेटिन पाउडर में एक चमच फूट कलर डालिए और फिर इसमें आप एक चमच गरम पानी डाल कर अच्छी तरह से मिला लीजिए दोस्तों ये बात ध्यान रखिए कि इस मार्क्स में गाठे नहीं पड़े अगर ये ठीक से नहीं मिले तो आप इसको थोड़ा सा गरम कर लीजिए फिर आप इसमें आदा चमच ग्लेसरीन मिला लीजिए इससे आपके लिप्स मॉस्ट्राइज रहेंगे और जब ये मिश्रण हलका गुनगुना हो तो आपको इसको अपने लिप्स पर लगाना है इस बात का ध्यान रखिए कि इसको लिप्स से बाहर नहीं लगने दे फिर लगबग 20 मिनट तक इसको लगा रहने दे और सूखने दे जब ये अच्छी तरह से सूख जाए तो आप इसको अपने लिप्स से उतार दे इससे आपके लिप्स पिंक और सॉफ्ट हो जाएंगे ऐसा ही एक और असान सा लिप्स टाइन बनाने का तरीका हम आपको अब बताते हैं इसके लिए आपको चाहिए गलू लाल या गुलाबी फूट कलर आप एक चमश गलू यानि की गोन में थोड़ा सा लिप कलर डाल कर अच्छी तरह से मिलाईए और फिर इसको अपने लिप्स पर लगा लीजिए फिर इसको अपने होटो पर लगा कर छोड़ दीजिए इसको सूखने में कुछ मिनिट लगेंगे जब ये अच्छे से सूख जाए तो आप इस मार्क्स को अपने होटो से हलकी हलकी उतार दीजिए दोस्तो आपको ये मार्क्स होटो की अंदर वली सतह पर नहीं लगाना है जब आप इस मार्क्स को अपने होटो से पील करेंगे तो आपके लिप्स में एक नैच्रल कलर भी आएगा और वो सॉफ्ट बनेंगे दोस्तो आज की वीडियो में हमने आपको लिप्स टेन और पीलो मार्क्स बनाना बताया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तो रिष्टेदारों के साथ शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें धन्यवाद दोस्तो